Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे aibe18 exam के बारे में और वीडियो में हम बात करेंगे रिवाइज्ड आंसर की के बारे में कि रिवाइज्ड आंसर की कब आ रही है और जो 38, 40, 42 नंबर के आसपास पा रहे हैं वो क्या पास हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा ताकि आपको इन सब बातों के बारे में पता चल सके। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ अगर आपके कोई प्रश्न हैं जो aibe18 से संबंधित है उनको आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं, मैं हर एक कमेंट को पढ़ता हूं, प्रॉपर रिप्लाई भी देता हूं। जो भी समस्याएं हैं, जिस तरह की भी समस्या है उनको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम बात कर लेते हैं aibe18 revised answer key की। तो आज रात तक जो है aibe18 में ऑब्जेक्शन रेज करने का समय आपको दिया गया था 20 दिसंबर को मिडनाइट, यानी आधी रात तक जो है आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। AIBE जो 18 का आंसर की आया है, जो प्रोविजनल आंसर की आया है, उस पर आपसे आपत्ति मांगी गई थी। तो आज आखिरी डेट है, आज तक आपको आपत्ति देना है। उसके बाद से फिर जो है बीसीआई जो है आपके जो भी ऑब्जेक्शन होंगे उस आपत्ति को देखेगी, उसके बाद से उसका निस्तारण करते हुए आपका जो है रिवाइज्ड आंसर की पब्लिश किया जाएगा। तो आज जो है आखिरी डेट है ऑब्जेक्शन करने की। उसके बाद से जो भी ऑब्जेक्शन आप रेज किए हैं उस पर प्रॉपर स्क्रूटनी होगी, उसके बाद से फिर से पुनः रिवाइज्ड आंसर की आएगा। तो रिवाइज्ड आंसर की आने के बाद से आपका जो है रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा। तो रिवाइज्ड आंसर की कब आएगी, चूँकि ऑब्जेक्शन आप रेज किए हैं उसके बाद से प्रॉपर आप सभी के ऑब्जेक्शन पे स्क्रूटनी होगी, आपके ऑब्जेक्शन को चेक किया जाएगा कि आपके ऑब्जेक्शन सही हैं कि नहीं सही हैं। तो कुल मिला के हफ्ता 10 दिन का समय तो उसमें लग ही जाएगा। तो इसलिए ऑब्जेक्शन रेज करने के बाद आज आखिरी डेट है, ऑब्जेक्शन रेज करने की जो लिंक है वो डीएक्टिव हो जाएगी। उसके बाद से बीसीआई फर्दर आपके ऑब्जेक्शन पे जो है उन प्रश्नों को जांचेगा, परखेगा कि क्या वो प्रश्न वास्तव में गलत है या उन्होंने जो आंसर दिया है वो गलत है। उसके बाद से जांचने के बाद से रिवाइज्ड आंसर की पब्लिश की जाएगी और उसी आधार पे आप सभी का aibe18 का रिजल्ट पब्लिश किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं जो 38 नंबर पाए हैं, 39 नंबर पाए हैं, 40 नंबर पाए हैं, 41, 42, 43 पाए हैं, वो कैसे पास होंगे, क्या उनका रिजल्ट पास आएगा कि नहीं आएगा। तो 6 से 7 प्रश्न ऐसे हैं जो कि डिस्प्यूटेड हैं, विवादित हैं। अगर उन प्रश्नों पे सबको नंबर मिलता है तो अड़तीस वाला भी पास हो जाएगा, उनतालीस वाला भी पास हो जाएगा। अगर उन प्रश्नों में से कुछ प्रश्नों को डिलीट किया जाता है और कुछ प्रश्नों का ऑप्शन चेंज किया जाता है, तब भी जो बॉर्डर लाइन पे होंगे, जो बयालीस, तैंतालीस, इकतालीस, चालीस के आसपास होंगे, उनको पास होने की उनकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। तो इसलिए अब ये देखना होगा कि जो barcouncilofindia की ओर से रिवाइज्ड आंसर की पब्लिश की जा रही है, उनमें कितने प्रश्नों को डिलीट किया जा रहा है और कितने प्रश्नों का जो ऑप्शन है वो चेंज किया जा रहा है। सारी चीज़ें, सारी बातें आपका रिजल्ट उसी पे डिपेंड करेगा। तो दो से तीन प्रश्न तो ऐसे बिल्कुल क्लियर देख रहे हैं, दिख रहे हैं, जिनमें से जिनका जो है डिलीट होना लगभग कंफर्म है। हर बार हर एग्जाम में ऐसे दो से तीन, तीन प्रश्न जो है डिलीट हुए हैं। ऐसा ये नहीं कहा जा सकता है इस आधार पे कि इस बार भी डिलीट होंगे, लेकिन दो से तीन प्रश्न जो है बिल्कुल रॉन्गली हैं, उसका जो आंसर बताया गया है वो गलत है या एक से ज़्यादा उसके आंसर सही है। तो इस आधार पे उस प्रश्न का जो उस प्रश्न को डिलीट किया जाना कंफर्म है। उसके बाद से दो, दो तीन प्रश्न ऐसे भी हैं जिनके जो आंसर की आए हैं उनका आंसर जो है गलत बताया गया है। तो हो सकता है उस प्रश्न का जो आंसर गलत बता, बताया गया है उसमें से जो उसका सही आंसर है उसको रिवाइज्ड आंसर की में सही किया जाए। तो इस तरीके से इस आधार पे जो है बीसीआई आपकी रिजल्ट को जो है तैयार करेगी। तो अब सारा दारोमदार उसी पे है, कितने प्रश्न को डिलीट किया जाता है, किसने कितने प्रश्नों का जो ऑप्शन है वो बदला जाता है, उसी आधार पे आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा और उसी आधार पे आपके रिजल्ट, आपके एग्ज़ाम का भविष्य तय होगा। तो जब भी रिजल्ट पब्लिश होगी, रिवाइज आंसर की जब भी आएगी, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। उसके बाद से भी आपको फर्दर मौका दिया जाता है, आप चाहें तो अपनी ओ एम आर सीट की जो है वो रीचेकिंग करा भी, रीचेकिंग भी करा सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको उपलब्ध कराए जाते हैं barcouncilofindia की तरफ से। तो बिल्कुल परेशान ना होइएगा, इंतज़ार करिए रिवाइज्ड आंसर की का। हो सकता है कि आप रिवाइज्ड आंसर की में ही पास हो जाएं। बाकी जो भी अपडेट आती रहेगी बीसीआई की ओर से aibe के संबंध में, मैं कोशिश करूंगा आप सब तक पहुंचाने की। तो वीडियो पे अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो के साथ साथ चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।